सबसे पहले हमें अपने मोबाइल पर उबंटू की आईएसओ फाइल डाउनलोड कर लेनी है और मैं आपको डाउनलोड करने के लिए बोलूँगा आईडीएम या फिर एडीएम का यूज करना, तो बीच में आपका डाउनलोड एरर नहीं होगा। डाउनलोड करने के बाद अब हमें ज़रूरत पड़ेगी एक ओटीजी केबल या ओटीजी कनेक्टर की और एक पिन ड्राइव की। ओटीजी कनेक्टर हम अपने मोबाइल पर लगा देंगे और पिन ड्राइव भी लगा देंगे। अब हमें ओपन करना है प्ले स्टोर और यहाँ से हमें डाउनलोड कर लेना है EtchDroid नाम का ऐप। डाउनलोड करने के बाद हम इसको ओपन कर लेंगे। राइट रॉ इमेज और आईएसओ पर क्लिक करेंगे पहले नंबर पे और अब हमें यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है अपनी उबुंटू की आईएसओ। जो पिन ड्राइव हमने मोबाइल पे लगा रखी है वो यहाँ पर दिख जाएगी, तो इस पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। नीचे ग्रीन कलर का डाउनलोड का आइकॉन दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे। अब मैं आपको बता देता हूँ जो भी डाटा आपकी पिन ड्राइव में पड़ा है वो डिलीट हो जाएगा, तो अगर कोई ज़रूरी चीज़ पड़ी है तो उसको कॉपी कर लेना। और फिर यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे फ्लैश इमेज पर और फिर हम ओपन करेंगे नोटिफिकेशन पैनल। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोग्रेस लिखा है राइटिंग इमेज, तो यहाँ पर परसेंट चल रहा है। जब ये परसेंट कंप्लीट हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, तो हमारे सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। अब हमें अपने मोबाइल से हटा देनी है पिन ड्राइव। अब हम लगा देंगे अपनी पिन ड्राइव सीपीयू में और कर देते हैं अपने सीपीयू को पावर ऑन। यहाँ पर मेरे पास डेल का कंप्यूटर है तो मैं यहाँ पे एफ ट्वेल्व दबा रहा हूँ। आपका अगर दूसरी कंपनी का कंप्यूटर है तो आप चेक कर लेना कौन से बटन से बायोस में जाया जाता है। तो चलिए मैं सैनडिस्क पर क्लिक करता हूँ, ट्राई और इंस्टॉल उबंटू। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमने अपने मोबाइल से bootable pendrive बना दी है उबंटू की, जो कि काम भी कर रही है कंप्यूटर पर। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।